हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Preformulation studies के बारे में। ठीक है, तो जब हम बात करते हैं Preformulation studies, इसका मतलब ये है कि फार्मूलेशन से पहले होने वाले स्टडीज़ को हम बोलेंगे Preformulation studies, राइट। तो इसको डिफाइन करने की जब हम कोशिश करते हैं तो how we can define it? It can be defined as a phase of formulation development process where the physicochemical properties of drug substance are characterized and established alone and when combined with the excipients in order to figure out a stable, safe and effective dosage form for better management of disease conditions, right? तो ये कहने का मतलब यह है, एक फेज होता है formulation development process का, जिसमें फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टी, जो ड्रग सब्सटेंस उसमें यूज होता है, उसका फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है, उसका केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, उसको कैरेक्टराइज करके उसको इस्टेब्लिश किया जाता है कि कितना होना चाहिए, सॉल्युबिलिटी कैसा होना चाहिए, स्टेबिलिटी कैसा होना चाहिए, कंपेटिबिलिटी कैसा होगा, है ना। When combined with excipient, right, excipient के साथ जब उस ड्रग को excipient के साथ मिलाया जाता है डोजेस फॉर्म बनाने के लिए, उस टाइम पे ये सब करना चाहिए उससे पहले, ठीक है। In order to figure out a stable, एक stable, एक सेफ, सुरक्षित, एक इफेक्टिव डोजेस फॉर्म तैयार करने के लिए, ताकि हम डिसीज कंडीशन को बेटर मैनेज कर पाएँ। क्योंकि जब दवा सही रहेगी तो बीमारी सही तरीके से ठीक होगा, अगर दवा सही नहीं है तो बीमारी में भी obviously there will be so many complications, right. तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है? Objective of the preformulation studies, right. So इसके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो आइए इसको एक एक करके समझते हैं। तो पहला ऑब्जेक्टिव यह है फिजिकोकेमिकल पैरामीटर्स, राइट। उस ड्रग का फिजिकोकेमिकल पैरामीटर्स क्या हो सकता है, कैसा होगा, लाइक उसमें उसकी सॉल्युबिलिटी कैसी है ड्रग की, है ना, excipient के साथ वो मतलब मिलने के बाद घुल पाएगा कि नहीं अच्छे से, उसकी स्टेबिलिटी कैसी है, लॉन्ग समय के लिए वो स्टेबल है कि नहीं, उसकी कंपैटिबिलिटी कैसी है, मतलब पर्टिकुलर एक्सिपिएंट्स के साथ जाने के बाद उसका तालमेल सही हो पा रहा है कि नहीं, वो चीज़ हम जानने की कोशिश करते हैं बेसिकली, राइट। सेकेंड ऑब्जेक्टिव में है यहाँ पे kinetic and stability, right. So वो ड्रग का काइनेटिक कैसा है, उसका मतलब जो भी उसका एब्जॉर्प्शन होने के बाद उसका रेट कैसा है, rate of absorption, rate of distribution, कैसे वो बॉडी में ट्रैवल कर पाता है, है ना, और वह ड्रग कंटेंट मतलब stable है कि नहीं है during the storage, during the transportation, during the consumption, during the warehousing, है ना। तो वो सब चीज़ को हम इंश्योर करने की कोशिश करते हैं और हमारा वो मकसद होता है। थर्ड है कंपैटिबिलिटी विथ एक्सिपिएंट्स। एक्सिपिएंट्स के साथ ही हम किसी ड्रग को मिलाने के बाद डोजेस फॉर्म बनाते हैं। तो ड्रग जब एक्सिपिएंट्स के साथ मिलता है, चाहे वो टैबलेट में टैबलेट बना रहे हों चाहे कैप्सूल बना रहे हों, तो उसके साथ उसका पीएच कैसा होना चाहिए, टेम्परेचर कितना होना चाहिए, ह्यूमिडिटी कैसे मेंटेन होगा, है ना, ये सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं। How drug products should be processed and stored, ठीक है। हम साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि जो भी ड्रग प्रोडक्ट है, जो भी डोसेज फॉर्म तैयार हुआ है, वह कैसे प्रोसेस होना चाहिए, है ना। जो भी ड्रग है उस मैन्युफैक्चरिंग के दौरान और मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद, फिनिश्ड प्रोडक्ट होने के बाद उसका स्टोरेज कंडीशन कैसा होना चाहिए, cool in dry place, cool below 5 degree centigrade, 0 degree centigrade, मतलब कौन से टेम्परेचर में उसको रखा जाना चाहिए, keep away from the moisture, जो बहुत सारे लेबल हम बनाते हैं ना, उसको भी हम वहाँ पे डिटरमाइन कर पाते हैं। पांचवा ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है, सूटेबल रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। वो ड्रग को किस तरह से लिया जाना चाहिए, वह ओरल होना चाहिए कि पैरेंट्रल होना चाहिए कि इंट्रापेरिटोनियल कि और बहुत सारे जो ट्रांसडर्मल है, है ना, उसमें किस तरह के रूट से अगर उसको एडमिनिस्टर किया जाए ह्यूमन बॉडी में तो उसकी बायो अवेलेबिलिटी, उसकी एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन सही तरीके से हो पाए, ताकि हम एक बेटर थेराप्यूटिक इफेक्ट उससे प्राप्त कर सकें। छठवां हो सकता है provide longer stability, right. Stability तो होना ही चाहिए, यहाँ पे हम देख चुके हैं, लेकिन लॉन्गर स्टेबिलिटी का मतलब क्या है, ज़्यादा समय तक ड्रग कंटेंट excipient के साथ सही तरीके से रह सकें, उसका एक्सपायरेशन जल्दी ना होने पाए, इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे। डिग्रेडेशन नहीं होना चाहिए, वो ड्रग मतलब ख़राब नहीं होना चाहिए, पॉलीमॉर्फिज्म नहीं होना चाहिए, वह मतलब चेंज उसके फॉर्म में, जो भी ड्रग कंटेंट के फॉर्म में चेंजेस नहीं आने चाहिए। एंड हाइग्रोस्कोपिसिटी का भी ध्यान रखेंगे कि कहीं ड्रग मॉइस्चर को, एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके ख़राब तो नहीं हो रहा है, कंटामिनेट तो नहीं हो रहा है, इस चीज़ों का भी ध्यान रखना चाहिए हमको। सातवां है इन्हेंस बायोअवेलेबिलिटी। अल्टीमेटली जब ड्रग कंटेंट अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब होता है, अच्छी तरीके से सिस्टमिक सर्कुलेशन को रीच कर पाता है, तो उसकी इफिकेसी भी बरकरार रहती है, अच्छे से हो पाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को हम बढ़ाने की भी कोशिश करते हैं Preformulation study में। जब हम अच्छी तरीके से उसको समझ लेते हैं ड्रग कंटेंट को, तो हम डोजेस फॉर्म को जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें अच्छे से सफलता मिलती है, राइट। इसके बाद एक और चीज़ जो यहाँ पे है जानने वाली चीज़ है, goal, right, goal of preformulation studies. तो क्या क्या गोल होने चाहिए उसके बारे में बात होंगी बेसिकली। तो फर्स्ट वन है कैरेक्टराइजेशन ऑफ physicochemical properties. तो इसको हम ऑब्जेक्टिव में भी देख चुके हैं कि कोई भी ड्रग का फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टी डिटरमाइन करना होगा, उसके बाद ही हम उसको, चाहे वो नया ड्रग हो चाहे एग्जिस्टिंग ड्रग हो, है ना, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, उसकी सॉल्युबिलिटी क्या है, वो किस किस सॉल्वेंट के साथ घुल जाता है, like water soluble, alcohol soluble, ether soluble, chloroform soluble, उसके पीएच कितनी है, किस पीएच में वो stable रहता है, उसकी स्टेबिलिटी कितनी लंबे समय तक बरकरार रहती है, उसको भी हम यहाँ पे डिटरमाइन करते हैं और जानते हैं ताकि डोजेस फॉर्म बनाने में आसानी हो। दूसरा है सॉल्युबिलिटीज एंड स्टेबिलिटी एनालिसिस, है ना, ये हम यहाँ पे भी देख चुके हैं, ठीक है। तो उसका मतलब जो भी सॉल्युबिलिटी पैरामीटर्स है, वाटर सॉल्युबल, अल्कोहल सॉल्युबल, है ना, स्टेबिलिटी एनालिसिस भी करते हैं, वेरियस सॉल्वेंट के साथ वह सॉल्युबल होता है कि नहीं, और स्टेबिलिटी मतलब डिफरेंट कंडीशन में, डिफरेंट टेम्परेचर, पीएच, ह्यूमिडिटी, ये सब में कितने तक उसका टॉलरेटेबिलिटी कितनी है, कितने देर तक वह सही रह पाता है, वो सब चीज़ हम चेक करते हैं, रेंज डिटरमाइन कर लेते हैं यहाँ पे। कंपेटिबिलिटी विथ excipient, वह excipient के साथ कितना मतलब तालमेल बना पा रहा है अच्छे से, वह लंबे समय तक बिना ख़राब हुए रह पा रहा है, उसके साथ कहीं इंटरेक्शन तो नहीं है, उससे इंटरेक्ट करके वह डिग्रेडेड तो नहीं हो रहा है, उसका पॉलीमॉर्फिज्म तो नहीं हो रहा है, उसका फॉर्म चेंज तो नहीं हो रहा है, ये चीज़ हम देखते हैं। चौथा है optimization of drug discovery, right. तो सूटेबल फॉर्म, राइट, कौन से फॉर्म में उस ड्रग को इनकॉर्पोरेट करेंगे, डोजेस फॉर्म बनाएंगे तो उससे हमें बेटर बायोअवेलेबिलिटी और बेटर थेरेप्यूटिक इफिकेसी मिल पाए, ठीक है, उसको ऑप्टिमाइज़ करते हैं, उसको हम अनुमान लगाते हैं, एक एस्टिमेशन किया जाता है कि हाँ इस ड्रग को इस फॉर्म में बनाने के बाद इसकी बायोअवेलेबिलिटी अच्छी होगी। बायोअवेलेबिलिटी एंड फार्माकोकाइनेटिक, है ना, तो उसका जो एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीशन जो होने वाला है वह कैसा होने वाला है, उसको भी हम डिटरमाइन करते हैं। एनालिटिकल मेथड डेवलपमेंट, ठीक है, <clears throat> in the respect of quality, potency and purity, ठीक है। तो जो भी मतलब उसका क्वालिटी कितना बरकरार रहता है, हम एनालिटिकल में उसको डिटरमाइन करने की कोशिश करते हैं। ड्रग मॉलिक्यूल का उसका जो भी पैरामीटर्स है, स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड, इसके स्पेक्ट्रोस्कोपिक एनालिसिस, उसमें लैम्डा मैक्स निकालेंगे, है ना, IR में देखेंगे और क्रोमेटोग्राफी से उसको डिटरमाइन करेंगे, ठीक है। तो उसकी मतलब और उसकी पोटेंसी को भी हम चेक करेंगे कि उसमें कितने मात्रा में, मतलब अगर कोई केमिकल क्वांटिटी है तो वह उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसका वह ड्रग कुछ इस रिसेप्टर से बाइंड होगा, उसकी पोटेंसी क्या है, उसकी थेराप्यूटिक इफिकेसी क्या होने वाली है, एट the same time उसकी प्यूरिटी के बारे में भी, कहीं वो एडल्ट्रेटेड तो नहीं है, <coughs> कहीं वो मिक्स तो नहीं हुआ है किसी से, वह प्योर फॉर्म में है या नहीं है, है ना, ये सब चीज़ जानने की कोशिश करते हैं। उसके बाद है रेगुलेटरी कंप्लेंस भी है यहाँ पे, है ना। अगर कोई इन्वेस्टिगेशनल न्यू ड्रग है या फिर न्यू ड्रग एप्लीकेशंस है तो उसके बारे में भी जो भी क्लियरेंस वगैरह है वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं, क्योंकि ये प्री फार्मुलेशन के फार्मूलेशन से पहले होने वाले काम हैं। उसके बाद फार्मूलेशन फेसिबिलिटी, है ना, स्केल अप करते हैं कि कैसे बनेगा, कौन सा मेथड इन्वॉल्व होगा, कौन सा इक्विपमेंट इस्तेमाल होगा, है ना, किस तरह से कितने टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, पीएच, है ना, मेल्टिंग पॉइंट, सॉल्युबिलिटी, सबको ध्यान में रखते हुए उसको स्केल अप करते हैं, एक डिज़ाइन देते हैं कि ये ऐसा बनेगा। तो ये होता है प्री फार्मूलेशन स्टडी। कहने का मतलब किसी भी डोजेस फॉर्म को बनाने से पहले, उसको फार्मूलेट करने से पहले हम जो भी स्टडी करते हैं उस ड्रग मॉलिक्यूल का, उसके साथ इस्तेमाल होने वाले एक्सीपिएंट्स का, उस स्टडी को बहुत ही बारीकी से हम उसके physical property, chemical property, solubility, stability, pH, temperature, humidity, उसके पॉलीमॉर्फिज्म, हाइग्रोस्कोपिसिटी, मेल्टिंग पॉइंट, सब चीज़ को हम बहुत ही बारीकी से जब अध्ययन करते हैं ताकि हम एक अच्छा डोजेस फॉर्म बना सकें जो कि एक अच्छा डिजीज़ कंडीशन में एक अच्छा रिजल्ट दे सके और उसकी जो स्टेबिलिटी है वो लंबे समय तक बरकरार रह सके। इस मकसद के साथ जब हम आगे बढ़ते हैं वो सारे पैरामीटर्स को प्री Preformulation studies कहते हैं। यह हम धीरे धीरे हर क्लास में एक एक को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या पैरामीटर्स को हम किस तरह से देखते हैं। यह नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लिंक में क्लिक करके वहां से PDF download कर सकते हैं और नहीं तो अपना खुद का नोट्स भी बना सकते हैं, या तो फिर डायरेक्ट इस वीडियो में आइए और उसको समझने की कोशिश कीजिए। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश किया गया है। Thank you.